मुँह में पानी ला देने वाली हमारी स्पेशल चाट, जिसको हम जाके मार्केट में खाते हैं या फिर ठेले पर खाते हैं। तो आज मैं आप लोगों के लिए बिल्कुल जैसे मार्केट में चाट बनती है, बिल्कुल वैसे ही मैं आपको बताऊंगी। तो ये देखिए, सबसे पहले आपको क्या करना है ना कि देखिए, चाट बनाने के लिए सबसे पहले हम छोले तैयार कर लेंगे। तो देखिए, सबसे पहले आपको हरी मिर्च और बारीक कटा हुआ प्याज लेना है। तो तेल में सबसे पहले आपको डाल देना है तड़का लगाने के लिए आधा छोटी चम्मच जीरा और इसके बाद देखिए हरी मिर्च और प्याज दोनों को अच्छे तरीके से हमें मिक्स कर लेना है। अब इसको क्या करना है ना हमें कि अच्छे से इसको पका लेना है, मतलब गोल्डन ब्राउन हो जाना चाहिए। उसके बाद ही हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो बस ये तीन से चार मिनट के बाद ना गोल्डन ब्राउन हो जाते हैं, ज़्यादा टाइम नहीं लगता इसको गोल्डन ब्राउन होने में। तो ये देखिए आप, बिल्कुल अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो चुकी है। तो अब हम इसमें डाल देंगे अदरक और लहसुन का पेस्ट। अब डाल देंगे यहाँ पर एक छोटे चम्मच हल्दी पाउडर और एक छोटे चम्मच यहाँ पर धनिया पाउडर, आधा छोटे चम्मच हम डाल देंगे लाल मिर्च पाउडर, एक छोटे चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। ये बिल्कुल भी तीखी नहीं होती है खाने में। अब इसको हम अच्छे से कर देंगे मिक्स। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप क्या करते हैं कि जल्दी बनाने के लिए जैसे हम मसाले डालते हैं तो थोड़ी देर के बाद जलने लगते हैं ना, तो क्या करें कि आप जैसे अदरक लहसुन का पेस्ट उसमें ही आप सारे सूखे मसाले पहले से ही ऐड करके रखें, बहुत ही आसानी होगी। अब डाल देंगे यहाँ पर एक छोटे चम्मच भुना जीरा पाउडर, आधा छोटे चम्मच यहाँ पर डाल देंगे मीट मसाला पाउडर। अब अच्छे से हम इसको मिक्स कर लेंगे। और जब आपको लगे कि मसाले चिपकने लगे हैं कढ़ाई के तले में, तो थोड़ा सा पानी ऐड कर सकते हैं जिससे कि मसाले हमारे जले नहीं। दो से तीन मिनट भूनने के बाद देखिए यहाँ पर हम डाल देंगे आलू। उबले हुए आलू हैं, इसको हाथों से क्रश कर लें। अब आलू को आपको तीन से चार मिनट के लिए भूनना है मसालों के साथ अच्छे से। तो फिर देखिए यहाँ पर तो हम समोसे का इस्तेमाल करेंगे नहीं, तो बस समोसे जैसा लुकिंग लाने के लिए हम यहाँ पर आलू ऐड किए हैं। तो देखिएगा आप इसका रिजल्ट मैं आपको बाद में दिखाऊंगी। तो अच्छे से मिक्स करने के बाद यहाँ पर आपको डाल देना है उबले हुए छोले। तो मैंने यहाँ पर छोले को पहले से ही उबाल कर रखा था। अब यहाँ पर डाल देंगे हम पानी। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो हम चाट बना रहे हैं तो वो हम गाढ़ी नहीं रखेंगे, पतला रखेंगे। अब इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद यहाँ पर हम डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक। तो फ्रेंड्स, ध्यान रखना है कि जब आपने छोले उबाले तो अगर आपने पहले से नमक ऐड किया है छोले में तो यहाँ पर कम नमक ऐड करें। तो मैंने छोले में पहले से नमक ऐड किया था उबालते वक्त, तो मैंने यहाँ थोड़ा सा कम नमक ऐड किया है। पाँच से छः मिनट के बाद देखिए उबाल आ चुकी है, बिल्कुल इस तरीके से। तो ये देखो आप, छोला तो हमारा रेडी हो चुका है, लेकिन अब हम इसमें गरम मसाला पाउडर ऐड करेंगे आधा छोटी चम्मच। अब यहाँ पर ऐड कर देंगे आधा छोटी चम्मच चाट मसाला पाउडर। इससे चाट में बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा छोले में हमारे। यहाँ डाल देंगे हम बारीक कटी हुई धनिया पत्ती, अच्छे से करेंगे मिक्स, ढक देंगे इसको ढक्कन से और दो मिनट के लिए इसको हम पका लेंगे मीडियम फ्लेम पर, ताकि हमने जो भी अभी डाला वो सारा फ्लेवर इसमें आ जाए। और ये देखो आप, हमारा जो चाट के लिए जो छोला है फ्रेंड्स बिल्कुल रेडी है, आप देख सकते हैं।
ये देखिए आप। तो अब चलते हैं अब हम पापड़ी बनाने की ओर। तो क्योंकि हम यहाँ पर समोसे का इस्तेमाल करेंगे नहीं, इसीलिए मैं देखिए यहाँ पर पापड़ी बनाऊँगी। तो देखिए पापड़ी बनाने के लिए ना आपको क्या करना है कि मैदा ले लेना है, इसमें डाल देंगे हम आधा छोटे चम्मच नमक, इसको अच्छे से कर देंगे मिक्स नमक ऐड करके। अब इसको हम गूँथेंगे। तो इसका आप कड़ा डो बनाकर तैयार करेंगे। तो फिर देखिए यहाँ पर मैं भूल गई थी रिफाइन ऑयल डालना। तो क्या होता है ना कि जब हम कुछ चटपटा बनाते हैं तो हड़बड़ी में गड़बड़ी हो जाती है। तो बस यही हड़बड़ी में गड़बड़ी हो गई थी, आप ऐसा ना करें। तो जैसे कि मैंने बताया, आप पहले ही रिफाइन ऑयल, जैसे मैंने नमक डाला उसके बाद ही रिफाइन ऑयल ऐड करके अच्छे तरीके से मिक्स कर लें, उसके बाद पानी डालकर गूँथ लें। इससे क्या होगा कि कुरकुरी बनेगी पापड़ी, जिससे समोसे का टेस्ट आएगा। क्योंकि हम समोसा बनाएंगे नहीं, इसीलिए हम पापड़ी बनाएंगे। ये देखो आप, इसको अच्छे से ना बिल्कुल कड़ा डो तैयार करना, जैसे समोसे का हम तैयार करते हैं ना बिल्कुल कड़ा, बिल्कुल वैसा ही। देखो आप, बिल्कुल इस तरीके से तेल लगाकर इसको अच्छे तरीके से हम रख देंगे। कम से कम इसको आधा घंटे के लिए रेस्ट के लिए छोड़ दें ताकि आटे में बिल्कुल लचक आ जाए। और ये देखो आप, आधे घंटे के बाद हम देखेंगे इसको, बिल्कुल आटा हमारा सेट हो चुका है। आप देख सकते हैं उतनी हार्ड नहीं है, अच्छे से सेट हो चुकी है। अब इसको क्या करेंगे हम कि देखिए पूरा जितना हमारा चकला है पूरा बेल लेंगे हम। उसके बाद देखिए कोई भी गिलास हो आपके पास या फिर कोई कटोरी हो, उसको अच्छे से देखिए पापड़ी का शेप का इस तरीके से काट लेना है। या फिर अगर आपको इस तरीके से काटना नहीं है ना तो आप छोटी-छोटी लोई लेकर इस तरीके से बेल सकते हैं। तो बस एक्स्ट्रा पार्ट इसको हम हटा देंगे। और देखिए अब इस तरीके से डालेंगे तो, तो क्या होगी कि जो पापड़ी फूलेगी, कोई ऐसे रहेगी तो, लेकिन हमें ऐसे बिल्कुल भी नहीं करना है। इसको फुलाना तो है नहीं, हमें पापड़ी बनाना है इसका। तो देखिए क्या करेंगे ना हम केक जो, ये देखो आप, चाउमीन खाने वाला चम्मच आता है फोर्क वाला, इसको अच्छे तरीके से ना इसमें हम होल करेंगे। ये देखो आप, इससे क्या होगा कि पापड़ी हमारी फूलेगी नहीं। तो मैंने देखिए सारे बनाकर तैयार कर लिए हैं। कढ़ाई में हम तेल गरम करने के लिए छोड़ देंगे। उसके बाद तेल गरम होते ही आपको इसमें डाल देना है। उलट पुलट करके आपको कम से कम आठ से दस मिनट लग जाएंगे। मीडियम फ्लेम पर आपको इसे पकाना है, जिससे कि जो हमारी पापड़ी है बिल्कुल अच्छी बनकर तैयार होगी। ये देखो आप, अब गोल्डन ब्राउन होने के बाद इसको निकाल लेंगे और फिर से आप इसकी आवाज़ सुनो, है ना, बिल्कुल इसी तरीके से आपकी पापड़ी होनी चाहिए, तभी खाने में मज़ा आएगा। तो चलिए अब हम जल्दी जल्दी चाट बनाकर तैयार करते हैं। छोला डाल देंगे और ये देखिए समोसे की जगह पर हम ये डालेंगे। और देखिए फ्रेंड्स, जैसे मैंने बताया था शुरू में कि हम आलू क्यों डाल रहे हैं, क्योंकि समोसे के लिए तो मैंने पापड़ी बनाया, अब उसके अंदर का तो आलू मसाला है नहीं और छोले भी हैं, इसीलिए मैंने आलू डाला था। उससे क्या होगा कि समोसे का जो अंदर का आलू मसाला है वो आलू मसाला की फीलिंग लेकर आएगा। तो देखिए अब हम इसको गार्निश कर देंगे, चाट को सजा देंगे। बारीक कटा हुआ प्याज, बारीक कटा हुआ हरी मिर्च, बारीक कटा हुआ टमाटर और डाल देंगे यहाँ पर भुना हुआ जीरा पाउडर। ये देखो आप कितनी अच्छी लग रही है ना। अब यहाँ पर डाल देंगे चाट मसाला पाउडर बारीक कटी हुई धनिया पत्ती। अब यहाँ डाल देंगे सेब गुजिया। और एंड में हम डाल देंगे काला नमक, बहुत ही ज़रूरी है, टेस्ट इन्हेंस हो जाता है बहुत ही। और देखो फ्रेंड्स, देखकर कंट्रोल हो रहा है बिल्कुल भी, आप बताओ लग रहा है ना कि बिल्कुल खा लें। तो देखिए हमारा चाट बनकर बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, एक चम्मच आप खा कर बताओ कि कैसा बना है हमारा चाट। फ्रेंड्स मजाक कर रही हूँ, आप भी इस तरीके से बनाइए, खाइए, एंजॉय करिए। और वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक शेयर, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो।